The Deshbhakt पर हमने कुछ टाइम पहले एक एपिसोड बनाया था, Science Ki Maut, कैसे हमारे नेता टाइप लोग अंट संट बककर अंधविश्वास को जिता रहे हैं और साइंस का गला घोट रहे हैं। लिटरली हमारे संविधान के फंडामेंटल ड्यूटीज में साफ-साफ लिखा है कि Scientific Temper बढ़ाना हमारा कर्तव्य है as citizens of India, as citizens of Bharat. लेकिन साइंस छोड़कर हम सिर्फ अपना टेंपर ही बढ़ा रहे हैं। उस एपिसोड को बाय द वे 30 लाख लोगों ने देखा था, बहुत ज्यादा पसंद भी किया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसी समय में 30 करोड़ और ऐसे लोग होंगे जो अंधविश्वास के इस कुएं में कूद चुके हैं। The Deshbhakt के आज के सुपर फास्ट एपिसोड में यह देखने की कोशिश करेंगे कि नेता टाइप लोग ही नहीं, अब तो सभी इस मुहिम में जुड़ चुके हैं कि साइंस को इस देश से बाहर कैसे खदेड़ा जाए। चंद्रयान 3 जब चांद पर लैंड करता है तो गर्व तो बहुत महसूस होता है हमें, लेकिन जब अपनी बात आती है पर्सनल लेवल पर, तब पता नहीं क्यों superstition और स्टुपिडिटी ही हमें समझ में आती है, वही चीज हमें भाती है। तो क्या टाइम अब आ गया है कि हम अपनी इस मूर्खता पर भी दो सवाल उठाएं? हैं? शुरू करें एडिटर, क्विक 10 पॉइंट्स। 28 सितंबर को India की फुटबॉल टीम एशियन गेम्स से अर्ली एग्जिट ले लेती है। हारी भी तो किससे, two nil to Saudi Arabia. हबीबी, what are you doing? लेकिन बहुत टाइम से ही इंडियन फुटबॉल की हालत खराब चल रही है। पॉलिटिक्स ने उसे दीमक की तरह खोखला कर दिया है। उसके बारे में एक पूरा का पूरा एपिसोड बना के रखा है, फुर्सत मिलेगा तो देख लीजिएगा। लेकिन बात आज है कि जो बाकी खुची फुटबॉल है ना, उसे हम ज्योतिष विद्या से खत्म कर रहे हैं। कैसे? इंडियन एक्सप्रेस के एक इन्वेस्टिगेशन ने पाया कि Indian football coach Igor Stimac खुद कोचिंग लेसन्स ले रहे हैं एस्ट्रोलॉजी में। <laughs> वो भी हर मैच से पहले भूपेश शर्मा को एक टीम का पूरा लिस्ट भेजते हैं और ये लिस्ट जो जाता है मिस्टर शर्मा के पास, उसके बेसिस पर टीम का, इंडियन फुटबॉल टीम का सिलेक्शन होता है। अब शर्मा जी कोई रिटायर्ड फुटबॉल चैंपियन नहीं है, बल्कि वो एनसीआर में, दिल्ली एनसीआर में बेस्ड एक एस्ट्रोलॉजर है। जी हां, ज्योतिष है, जो उस दिन की परिस्थिति देखकर सुझाव देते हैं कोच को। Good, can do very well, needs to avoid overconfidence, below average day है, a very good day for him but might get over aggressive, not recommended for the day. ये सारी जो रिकमेंडेशंस हैं एस्ट्रोलॉजिकल डेटा के आधार पर दी जा रही हैं और इसके बेसिस पर हमारे देश की नेशनल फुटबॉल टीम का चयन हो रहा है। कुछ तो एस्टैब्लिश्ड प्लेयर्स हैं जिनके तारे नहीं मिलते हैं, उन्हें बेंच कर दिया जाता है। एस्ट्रोलॉजर भूपेश शर्मा को 12 से 15 लाख रुपए महीने के मिले as professional services. Editor Bhupesh ji को फोन लगाओ, जरा पता करो ये जो लोग सब्सक्राइब बटन नहीं दबा रहे हैं ये कब दबाएंगे? शर्म तो आती नहीं है इनको, है?
अच्छा छोड़ो, स्पोर्ट्स में मंदबुद्धि, अंधविश्वास मैं हजम करने को तैयार हूं, लेकिन यह क्या देखने को मिल रहा है? आईआईटी, आईआईटी तो साइंस का मंदिर है, विज्ञान का भंडार है, ये तो वो स्रोत है जहां से अंधविश्वास का खात्मा शुरू होता है हमारे देश में। लेकिन यहां तो आईआईटी मंडी के डायरेक्टर अपने स्टूडेंट्स को यह बता रहे हैं कि अच्छा इंसान अगर बनना है तो मांस खाना बंद करना पड़ेगा। इसका मतलब है 80% जो मांसाहारी भारतीय हैं वो शैतान है। और तो और डायरेक्टर laxmidhar behera ये भी मानते हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो लैंडस्लाइड्स आई है, जो आपदा आई है, नहीं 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 रैम्पेंट नहीं नहीं रैम्पेंट डेवलपमेंट की वजह से नहीं, नहीं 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 क्लाइमेट चेंज की वजह से भी नहीं, बल्कि क्रूएल्टी टुवर्ड्स एनिमल्स की वजह से हुआ है। अरे पीटा को बुलाओ एडिटर, अरे नया एम्बेसडर मिल गया इनको। iit mandi director professor laxmidhar behera ये भी मानते हैं कि भूत प्रेत सच में होते हैं और मंत्र जाप करने से भूत प्रेत भाग भी जाते हैं। दुख की बात यह है कि इतनी कटिंग एज जो इनके ख्यालात हैं, साइंस से भी आगे जो सोच है, कोई समझता ही नहीं है, कोई मानता ही नहीं है। अरे इनको तो अभी तक नोबेल प्राइज मिल जाना चाहिए था। चलो हिमाचल वालों, अपना बटर चिकन कैंसिल करो, टिंडे गोभी खाओ, तब लैंडस्लाइड से बच पाओगे। थैंक गॉड मैं तो भैया पहाड़ों में नहीं रहता हूं, नो लैंडस्लाइड का चांस, मैं तो आराम से यहां नॉन वेज खा सकता हूं। लेकिन लैंडस्लाइड नहीं, एक खतरा तब भी है उत्तर प्रदेश में। अमावस्या के समय एक खतरा मंडराता रहता है। अरे एडिटर मत कर यार, कोविड के बाद ऐसे में भी थोड़ा सा हार्ट कॉम्प्लिकेट, रैमसे ब्रदर्स थोड़ी ना यहां चल रही है, हैं? यूपी में ऑफिशिएटिंग डीजीपी विजय कुमार हाल ही में एक साइंटिफिक तरीका निकालते हैं पुलिसिंग का। इनका रिसर्च एनालिसिस यह बताता है कि अमावस्या माने न्यू मून फेज के समय क्रिमिनल एक्टिविटीज और बढ़ जाती हैं, तो पुलिस को प्लानिंग उसी हिसाब से करना चाहिए और लोगों को भी उसी समय ज्यादा सावधानी रखनी चाहिए। वाह, यह होता है प्रोग्रेसिव थॉट प्रोसेस। भाई एडिटर, अगर इतना यूपी पुलिस के बारे में खबर चलाओगे ना तो वो हमारी अमावस्या खुद कर देंगे। और अगर आप इन सब चीजों को ज्यादा मानोगे तो आपके करियर की भी बहुत जल्दी अमावस्या लग जाएगी। आज भारत और दुनिया कहां पहुंच चुका है, हम चांद तक पहुंच चुके हैं, लेकिन कुछ लोग आज भी अमावस्या में फंसे हुए हैं। अरे दुनिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के पीछे भाग रही है, हम बेसिक इंटेलिजेंस से दूर भाग रहे हैं। ओ हाँ, बाय द वे, अगर आप भी अंधविश्वास छोड़ के cutting edge AI, ChatGPT के बारे में जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो ग्रोथ स्कूल आपकी बहुत मदद कर सकता है। ग्रोथ स्कूल आज हमारे एपिसोड पार्टनर्स भी हैं और इनका एक super hit popular 3 hour ChatGPT and AI workshop भी होता है, जो ग्रोथ स्कूल के फाउंडर वैभव सिसिंती खुद कंडक्ट करते हैं। वैसे तो ये एक पेड वर्कशॉप है, लेकिन आप deshbhakt फैमिली मेंबर हो और आपने तो बेल आइकॉन दबाया है, तो पहले 1000 रजिस्ट्रेशंस के लिए ये वर्कशॉप होगा बिल्कुल फ्री। जी हां, नो स्ट्रिंग्स अटैच्ड।
मैंने ये वर्कशॉप खुद अटेंड किया है और एआई हम लोग ऑलरेडी देशभक्त में इस्तेमाल कर रहे हैं फॉर रिसर्च, हमारे सोशल मीडिया पोस्ट पर आपको दिखेगा। और मैं इस वर्कशॉप को टॉप रेटिंग इसलिए देता हूं क्योंकि इस वर्कशॉप को अटेंड करने के बाद ChatGPT, एआई का यूज करके आप जॉब्स ढूंढ सकते हैं, कुछ ही मिनट्स में वीडियो एड्स बना सकते हैं, अपने बिजनेस या वर्क के बड़े-बड़े जो काम है उसको ऑटोमेट करके चुटकी में खत्म कर सकते हैं। तो चाहे आप कोई भी वर्किंग प्रोफेशनल हो, फाउंडर हो, फ्रीलांसर हो, स्टूडेंट हो, क्रिएटर हो, जैसे हमारे तरह, तो ये वर्कशॉप आपको काफी हेल्प कर सकता है। तो जल्दी से इस वर्कशॉप के लिए रजिस्टर करो। Remember, first 1000 registries are absolutely free. Link मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलिए नंबर 4 पॉइंट पर आते हैं। गौरक्षा के बारे में तो आपने बहुत सुना होगा। मोनू मानेसर जैसे गौरक्षक हमारे देश का नाम दुनिया भर में रोशन कर रहे हैं। लेकिन क्या हो अगर एक शेर गौ हत्या करता है, तब उसका क्या किया जाना चाहिए? देखिए, अगर इंसान को सजा मिलती है तो शेर को भी सजा मिलनी चाहिए। ऐसा कहना है एनसीपी के एमएलए चर्चिल अलेमाओ का, और ये उन्होंने भरी सभा में कहा है, कहीं अपने ड्राइंग रूम में प्राइवेट में नहीं कहा है, सबके सामने ऑन रिकॉर्ड कहा है। देखो, बात भी सही है, साइंटिफिक सेंस भी है, क्योंकि देखिए गाय एकमात्र जानवर है जो ऑक्सीजन पैदा करती है और हमारे ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व कर सकती है। अगेन ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, उत्तराखंड के former chief minister Trivendra Singh Rawat ji का कहना है, मैं नहीं कह रहा हूं। तो बड़े-बड़े नेता टाइप लोग बता रहे हैं कि कितनी साइंटिफिक वैल्यू है। और अच्छा चलो, अच्छा ठीक है, politicians की बात नहीं माननी है, कोई बात नहीं, डॉक्टर की बात तो मानोगे। मध्य प्रदेश में एक होम्योपैथिक डॉक्टर अपनी मारुति ऑल्टो पर गोबर का एक अच्छी तरीके से लेप लगाते हैं। अब गोबर is a good heat insulator बोला जाता है, और अंदर मारुति के ठंडा ठंडा कूल कूल फील होता है, है, कोई पाउडर की जरूरत नहीं है। और गजब का आइडिया है, क्योंकि देखिए बरसात आएगी, लेप अपने आप हट जाएगा, जमीन में मिल जाएगी, गाड़ी आपकी नई नवेली आपको मिल जाएगी। ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो साइंस के आगे हैं, उससे परे हैं, साइंस भी चुप है ये सब चमत्कार देखकर। ठीक जैसे मछली और हमारा जो नाता है। अब iit mandi के डायरेक्टर जो भी कह लें वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन के बारे में, बंगाली लोगों को दशकों से, अरबों से, खरबों से मालूम है, सालों से मालूम है कि भैया देखो जो मछली खाएगा उसका ब्रेन और ज्यादा शार्प होगा। इसी बात को ट्राइबल डेवलपमेंट मिनिस्टर और बीजेपी के नेता विजय कुमार गवित और आगे ले जाते हैं, जब उन्होंने यह बयान दिया कि ऐश्वर्या राय की खूबसूरत आंखों, उसका राज यह है कि वो बहुत सारा फिश, माने फिश खाया करती थी व्हेन she was young, और उसी की वजह से आंखें उनकी इतनी खूबसूरत है। तो इसका मतलब है कि अगर बाबा रामदेव भी फिश लेते तो। अबे एडिटर क्या है यार, आप पागल हो गया क्या आज तो यार, हैं? बाबा को गुस्सा आ जाएगा ना, आंखें नोच लेंगे, हैं, गोटी खेलेंगे गोटी उसके साथ। साइंस की आंखें तो नोच ही चुके हैं बाबा जी पहले ही।
एलोपैथी एक ऐसी स्टूपिड और दिवालिया साइंस है, लाखों लोगों की मौत एलोपैथी की दवा खाने से हुई है।
कोविड काल में बाबा रामदेव ने साइंस और मॉडर्न मेडिसिन को सूली पर चढ़ाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी थी। सोशल मीडिया पर यह बात वायरल कर दी कि सारे वैक्सीन बेकार हैं। थू, सिर्फ उनका कोरोनिल आपको कोरोना से बचा सकता है। बाबा रामदेव ने यह भी दावा किया कि ऑक्सीजन की शॉर्टेज नहीं, एलोपैथिक मेडिसिन और एलोपैथिक मेडिसिन के सेवन के वजह से लाखों लोगों की जानें गई। और जब बाबा टाइप लोगों की बातें हो ही रही हैं तो sadhguru जी के बारे में हम बात क्यों कैसे नहीं कर सकते हैं। साइंस की हवा निकालने में इन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया है, लेकिन ब्रेस्ट मिल्क के रिसर्च में इनका सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है। अब देखिए, if a woman delivers a male child,
The quality of the milk that she produces is in a certain way.
and if you deliver a female child,
The quality of the milk is totally different.
but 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 if a woman delivers twins, माने one male and one female,
One breast will ooze certain type of milk, another breast will ooze another kind of milk.
मारो मुझे, मारो। अरे यार, ये क्या, ये क्या लॉजिक है? मैंने ये मिल्क ना हो गया, ये फाउंटेन पेप्सी का मशीन लगा के रखा है क्या? है लिमका मिलेगा क्या? मैं मैं बस सीरियसली कह रहा हूं, अगर हमारे देश को कोई भी पीछे ले जा सकता है तो आइदर वो नेता टाइप लोग हैं जो आधा काम करते हैं, या ये जो बाबा टाइप लोग हैं जिनके पास विपरीत बुद्धि है, जैसे गुजरात के स्वामी दास जी। अगर ये साइंस और कॉमन सेंस के थोड़े से भी दास होते तो ये ना बोलते कि पीरियड्स के टाइम पर जो औरत खाना बनाएगी वो अगले जन्म में कुत्ता बनेगी और उसका पति बैल। और ये स्वामी जी बहुत पावरफुल हैं, स्वामी नारायण मंदिर से जुड़े हुए हैं, जो कि एक कॉलेज भी चलाती है भुज में, जहां 60 लड़कियों के अंडरगारमेंट्स चेक किए कि वो कहीं पीरियड्स में तो नहीं है। कॉलेज में ये सब हुआ है, जहां ज्ञान, जहां विज्ञान की प्राप्ति हो रही है, वहां ये अंधविश्वास चल रहा है। लेकिन बाबा टाइप लोगों का क्या है, ठीक है वो तो हमेशा ऐसे है, लेकिन नेता टाइप लोगों का, अरे नेता ही अगर साइंस का गला घोटेगा तो सिटीजन क्या करेगा? सुन लो हमारे नेताओं को, क्लास फाइव का बच्चा बच्चा चंद्रयान की डिटेल जानता है, लेकिन इन्हें पता नहीं है। यूपी के दिग्गज नेता ओपी राजभर और राजस्थान के minister of youth affairs and sports Ashok Chandna ने चंद्रयान को मैंड मिशन ही बता दिया। अरे यार, ये भी होगा, ये भी होगा अमृतकाल में, लेकिन थोड़ा थांबा भाई। लेकिन शुरुआत तो भाई टॉप से करनी पड़ेगी। ये नाला गैस की सप्लाई को ऊपर से रोकना पड़ेगा। अंधविश्वास का ये जो गला घोटा जा रहा है ये एकदम टॉप से चल रहा है। सोचो अगर एक तरफ भारत वैक्सीन बनाने की कोशिश कर रहा हो कोविड काल में, दूसरी तरफ यूनियन मिनिस्टर अर्जुन राम मेघवाल bhabhiji papad प्रमोट कर रहे हैं। एक ऐसा पापड़ जिसके पास कोविड से लड़ने की अमेजिंग और अलौकिक शक्ति हो। ये सब देखकर साइंटिस्ट भी बोलेगा अरे छोड़ो यार ये सब साइंस वाइंस, घर पे बैठो bhabhiji papad खाओ।
सविता भाभी को भी खिलाओ। तो भाई देशभक्त पर हम हाथ जोड़कर आपसे एक ही प्रार्थना कर रहे हैं कि अगर आपके आसपास भी आप देख रहे हो कि अंधविश्वास फैल रहा है तो भैया उसे रोको। अगर कोई साइंस का गला घोट रहा है तो साइंस को बचाने की कोशिश करो, अपने टेम्पर को कंट्रोल करो, Scientific Temper को थोड़ा बढ़ा लो भाई। और हां, लेटेस्ट साइंटिफिक ट्रेंड्स को अगर फॉलो करोगे तो खुद भी फायदे में रहोगे। जैसे कि ChatGPT, एआई सीख कर टेन एक्स कर सकते हो आप अपने करियर को। तो चेकआउट ग्रोथ स्कूल, इनका three hour paid ChatGPT and AI workshop जो आप बिल्कुल फ्री में एक्सेस कर सकते हैं if you are the first one thousand people to access the link. जो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है उसे एक्सेस करो, अपने आप को अपस्किल करो, बेनिफिट करो और अंधविश्वास से थोड़ा सा बच के रहो।